तत्यों बहुत बहुत स्वागत आप सभी का PBR study में आज क्या पढ़ना है उसकी बारे में सबसे पहले बात करेंगे सबसे पहले यहां पर ध्यान दीजिए आज की class में हम स्रीधराचारे सुत्र का निगमन करेंगे स्रीधराचारे सुत्र आप लोगों ने देखा होगा कभी समझा होगा और हाँ बहुत से ऐसे quadratic की question होते हैं जिनको स्रीधराचारे सुत्र से ही हल किया जाता है मदलब वो नार्मल तरीके से नहीं हल हो पाते हैं कोई भी परकार का quadratic की question जो नार्मली गुड़नखंड विदी से नहीं हल हो रहा हो उसे स्रीधराचारे सुत्र में लगा करके हल किया जा सकता है ठीक है ये सुत्र कितने लोगों ने अब तक देखा है मुझे एक बार बता देना यक्स इक्वल माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट बी स्कायर माइनस फोर एफी अपान टू ए कितने लोगों ने इसको देखा है अब तक हाई स्कूल में पढ़ा होगा नाइन टेंथ में सायद समझो फिर चलो आगे बढ़ें चले आगे सभी कमेंट देख रहा हूँ सबका थोड़ा तफली रखें वही देख रहा हूँ प्रियांसू धीरेस गोल्डी सिंग सिधार सचीन ठाकूर रिशी चोहान प्राची पवन सबके कमेंट आरहें सांती से सिर्फ कलाश देखें आईए इनका निगमन करेंगे मतलब यह आता कैसे है कैसे इसको प्राप्त करते हैं यह चीज सबसे पहले देखेंगे हो सकता है आपके एक्जाम में निगमन ही आ जाए इसका मैं थोड़ा थोड़ा लिखूंगा आप लोग उतारते रहना बस चलो देखो लिखो माना की दुइघाद समीकरण देखो दुइघाद समीकरण का जो स्टेंडर्ड फार्म होता सबको पता है यह है इस्टेंडर्ड फार्म ना इसको मान लो कि यह क्या है एक दुइघाद समीकरण है जहां एजीरो के बराबर नहीं हो सकता लिख लो एज़नाट इक्वल सुनने ठीक है हो गया आप क्या करेंगे समझना पूरा समझते जाना लिख लिए इतना हो गया हमें वो फार्मूला लाना है जो अभी मैंने दिखाया था अब लिखो दोनों पक्षो में होरे से गुड़ा करने पर भी आप दोनों पक्षो में गुड़ा इसलिए किया जाएगा कि इनकी कोई सिकायत ना रहे कि अगर आप बहुत ही ध्यान पूर्बग पढ़ेंगे आज तभी ये चीज़ें समझ में आएंगी अन्यथा पल्ले नहीं पढ़ने वाला है क्योंकि ये हाई स्कूल लेबल का है और जो डीयलेड या बीयड वाले इस्टूटेंट है उन्हें में बहुत छोटे लेबल का होत नहीं तो जो ये चैटिंग वाइटिंग चल रही ना ये आने वाला नहीं है फिर चलो देखो हां तो हम बात कर रहे थे कि फोर एका दोनों पक्ष में गुड़ा करेंगे दोनों पक्ष में गुड़ा इफलिय करेंगे जिससे समीकरन डिस बैलेंस नहों बराबर रहे और द तो गुड़ा करेंगे साथियों जब 4A का दोनों तरफ तो यह ऐसे बनेगा ठीक है? यह हो जायागा 4A square x square 4abx plus 4afy equal 0 ac है यह समझना ठीक है? डन? इतने में कोई दिक्कत किसी को कोई तकलीव? नहीं? हाँ राहूल जी कमेंट आपका आ रहा है जुलफिकर अली हाँ सिर्फ चारे से गुड़ा इफलिये कर सकते हो बच्चा क्योंकि वो ऐसी कंडिसन बनानी है बाबु जैसे वो फर्मूला है देखो हम है यह आलरेड़ी पता है कि क्या लाना है समझ रहो कि नहीं? यह मालूम है कि आंसर क्या एफिक्स है तो हमें उसी राष्टे चलना है नहीं जैसे हमें पता एक फलाने घर जाना है तो हम कैसे भी कौनों रास्ते जाएंगे जाएंगो नहीं घर न जो हमें ना पता होता कि कहीं भी जाना है तो पिर कहीं भी जाते किदर को भी चलते जैसे आधिकान सी स्टुडेंट की लाइफ है आज कल उन्हें पता ही नहीं कि हमें क्या करना है लेकपाल का भी फार्म डाल रहे हैं, ससी का भी डाल रहे हैं, यूपी अससी भी डाल दे रहे हैं, बियार पुलिस का भी भर दे रहे हैं, पड़ कुछ नहीं रहे हैं, तो उनका कुछ डिफाइड नहीं है, कहीं नहीं जाएंगे तो जो ये वाला पद है constant वाला दूसरे fight भेद देंगे तो minus 4 afe हो जाएगा ठीक done क्योंकि हमें यही सब तो निकालना है ना उधर fight में जा करके ठीक है अब देखो इसमें कुछ common हो सकता है क्या बोलो हो सकता है चलो लिखो पटापट अब हमें चुकी put work बनाना है तो दोनों side में हम b square जोडेंगे क्योंकि हमें उसका काम लगेगा आगे चलके ना क्योंकि यह होता नहीं yaks बराबर minus b plus minus हमें यह लाना है ना यह लाना है ना तो भाई साहब इसमें b square अगर नहीं जोडेंगे तो यहां तो कहीं भी square आएगा ही नहीं तो उसको जोडेंगे दोनों तरफ क्योंकि हमें यही लाना हल करके नीचे लिखो फट से लिखो अगले page में करेंगे इसको कि छोटा कर दें चलो छोटा कर देते हैं यहीं पे छोटा हो गया अडन चलो अगले लिखो पूड वर्ग बनाने के लिए दोनों पक्छों में P स्कॉाइर जोडने पर ठीक है ओके चलो भाई 20 स्कॉाइर जोड़ दो बाबु भाईया दिख रहा है ना छोटाप नहीं हो गया दिख रहा है बहुत अच्छा दिख रहा है बिल्कुल दिल दिमाग से देखो गे तब ही आने वाला है आज आकरे इसके हलके मजा लोगे नहीं आएगा पक्का चलो जिनको सीरेफली पचीस में पचीस नंबर लाना है डिलेड में वो पढ़ेंगे बेसिक नहीं आता बाबु तो बेसिक जोईन कर लो चलो तो यह हो जाएगा 4 A स्कॉाइर यक्स स्कॉाइर ठीक है और प्लस देखो यह काम कर सकते हम इसको जो 4 A B X है बाबु भाईया इसको हम ऐसा लिख सकते है 2 इंटू 2 A B अलग कर दे या फिर A X कर लो नहीं A B ठीक है ओके डन और A X बाहर कर लो इसमें क्या बुराई है कुछ गड़बढ है नहीं न यह टोटल था 4 A B X मैंने इसको ऐसे कर दिया क्यों क्यों क्योंकि हम एक फार्मूला बना रहे हैं और हम दोनों पक्षों में B SQUIRE जोड रहे हैं तो इधर हमने जोड लिया कोई दिक्कत नहीं है तो इधर है जोड लिया दूसरों साइडिया जोड एक पड़े उधर भी जोड दिया ठीक है चलो अब एक इत देखो अगर हम यहाँ पर समझो B की जगा पर B मान रहे हैं ठीक है और A की जगा पर साथी मेरे हम 2 A X मान ले बनेगा क्या ये बोलो बनेगा क्या देखो देखो मैं क्या बनाने वाला हूँ अगले पेज में देख लो फिर यहाँ लाओँगा बनाओँगा समझो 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 अगर हम A की जगा पर मान रहे है 2 A X और B की जगा पर B ठीक है आगे बढ़ो लिखो देखो यहाँ पर हमें यह सूत्र बनाना है यह सूत्र हमें बनाना है थोड़ा समझना अगर हम A की जगा पर 2 A X अब B की जगा पर B मान रहे हैं ठीक है तो साथी मेरे अगर हम A की जगा पर 2 A X माने तो यह हो जायागा 2 A X का स्कॉयर और A, A यानि 2 A X और B यानि B अब B की जगा पर B रहेगा क्योंकि वही है समझ न दिमाग खोपड़िम ला के आना भईया चलो दू दू ना 4 A स्क्वाइर यक्स स्क्वाइर और प्लस इसका मल्टिपल करोगे तो 4 A X ए भईया रुका न 4 A X तो रहेगा चच्चा ये B भी तो है यहीं में ऐसे और धन B स्क्वाइर ठीक है इसमें कोई बुराई नहीं है और हम इसी 4 A X को 2 इंटू 2 A B इंटू यक्स भी कर सकते हैं बोलो एक बार सभी हाँ इतना समझ में आया इतना करने का जरूरत थी आखिर आखिर इका तोड़े मरोडे का जरूरत थी इसकी जिंदगी सकून से चल रही थी क्यूं इसमें तूफान मचाया आदत होती है कुछ लोगों की बैसे मेरी भी आदत है देखो कैसे ये दो को दो बार गुड़ा करने बहाता है तो एक दो यहां आए एक यहां मैंने थोड़ा थोड़ा इनमें दूरी बना दिया बस चार हो गया ए और बी था ए भी मैंने इकठा कर दिया इनका मिलन कर दिया और यक्स को थोड़ा बीच में थे, इनको साइड में कर दिया, दूसरे भी रादरी में, बात तो अई होई न, अब अगर ध्यान पूर्वा के एकदम आखिक चस्मा निकाल के देखो, तो यह जोवन आया है भैवा, इतना न, इतना, इतना आया है न, यह किसके बराबर आया ह रुको, रुको, एकी जगापर टू एक्स है, थोड़ा रुको, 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 एकी जगापर टू एक्स था, धन बी की जगापर भी, यानि यह इसके बराबर आया है, समझना, बोलो आया कि नहीं, इसके बराबर आया नहीं है, तो यानि हम इस पूरे की पर इसके मोटके की जगा पर सफेद के वाले के अंदर की जगा पर हम यह लिख सकते हैं यही लिए इतने उजाई कर रहे थे बस तुम्हें यही समझाने के लिए चाहतमा लगा ले ना को आख पूड़ जाई ना भी आना गवन देखो अब तो 2AX और हाँ यह चीज मिलाओ सेम टू सेम पीछे है देखो यह देखो यही अभी आया था ना उधर एक पर सभी बोलो यस यह आया था कि नहीं सेम ओही आया है आया है नहीं रहुल कुमार अफरीन अंसारी सोनम ठाकूर रिशी चोहान ना जिया थीक है तो हम इसको का करेंगे का करेंगे के आरती उतारेंगे दिख रहा है ना छोटा कर दें उर हम एके जगा पर लिख देंगे 2 इतना मुटके मना लिखो भई हम इसके जगा पर लिख देंगे 2AX दहान B और इंटु इसका क्या हो जाएगा Whole Square ठीक है 2AX प्लस B का Whole Square ये पूरा-पूरा बन गया एक ठीफ फार्मूला और दूसर के साइड बचा B square minus 4AC देखी हम भी महुका पाके चवका मार दिये का यह minus में था इसको पीछे कर दिये प्लस वाला आगे कर दिये बाई जिनके time अच्छे चलते होते हैं न वो दुनिया में हर जगा आगे होते हैं यह minus में थे आ लेड़ी इनको पीछे कर दिया बन गया कुछ उमीद जग रही है अच्छा अगले पेज़ पे चलो इनको लेके वहाँ हल करेंगे इन्हें देख लो क्या है अब देखो समझो 2AX प्लस B का होल स्क्वाइर इक्वल B स्क्वाइर माइनस 4A बोलो यही था पीछे पेज़ पे इधर से हम स्क्वाइर हटाएंगे इनको नंगा कर देंगे तो यह ऐसे दिखेंगे और फिर इनके उपर पहिना देंगे कपड़ा बदलब यह अंडर रूट लगा देंगे बस सुत्रा रहा है की नहीं देखो थोड़ा थोड़ा दिल की धड़कन बढ़ रही है बढ़ेगी चलो तो अब का करेंगे भया B बराबर लेना है बाकी उधर ड़केल देना है तो B बराबर एक कहीं कुछ गड़बडा है रहा का यार हाँ B बराबर काये को लेंगे हमें तो यक्स बराबर निकालना है चच्चा रुको न सुत्रवा का होता एक बार फिर से देखो हमें ये लाना है हमें तो ये लाना है इसको देखो एक बार प्यार से देखो देखो मगर प्यार से, यही लाना है ना, जो बिल्कुल ध्यान से नहीं देखेगा, जिसका तूटा हुआ दिल है, धड़क रहा है उसके लिए, सुक्रिया, सुक्रिया, दर्द जो उसने दिया, उसके नहीं समझ में आने वाला है, जिसका दिल उलसब उसी के पास में उसी को आए गई है, कमेंट में देखता रहता हूं, तो मुझे थोड़ा बहुत अनुभव हो जाता है, क्या चल रहा है, तो अगर सिर्फ पढ़ रहे हो, तो आएगा, नहीं पढ़ रहे हो, तो कलास को दूई बार, तीन बार देखो गे, तब आएगा, अगर डिलेड में पचीस म चाहिए, सिकंड समयश्टर में, तो यह आपको आना चाहिए, बस, मुझकिल नहीं है कुछ भी, माता दीन आरा समझ में भईया, और उसी पटेल, परसांत राज, चलो ठीक है, तो हमें यह लाना है, तो हम क्या करेंगे, हम B को उधरे भेजेंगे, दूसरे साइड में, अबर B को दूसरे फाइड में भेजेंगे, तो यह माइनस B हो जाएगा, रुको, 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 एकरें अंदर में थोड़े जाएगा, इनके छतरीक नीचे नहीं जाएगा, ऐसे बाहर जाएगा, ठीक है, लेकिन हमारे फर्मूले में यह माइनस B पहले रहता है, भी दि 16 का वर्मूल करते हैं, तो इसका मान आता है, प्लस माइनस 4, बोलो आता है कि नहीं, अब यह प्लस और माइनस दोनों में क्यूं आता है, यह आपके सिलेबस का हिस्सा नहीं है, उस लेबल का यह पढ़ाई नहीं है, तो मैं यहाँ पर इसको नहीं बताऊंग, नहीं कहानी लंबी हो जाएगी, ठीक है, यहाँ पर आप सिर्फ इतना समझ लो कि वर्मूल निकालने पर प्लस माइनस दोनों में अंसर आता है, क्यूं आता है, इसका वीडियो भी मैं यूट्यूब में डाला हूँ, अब देख लेना, जरूरत नहीं फिलहाल अभी के लिए, आप जो क इतना हो जाएंगे, ठीक, मैंने इनका वर्मूल निकाल लिया, मानलों, ट्राई कल लिया, तो 2AX बराबर इनको इधर भेजेंगे, माइनस भी और यह प्लस माइनस, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से यक्स बराबर, और यह 2A इधर जाएगा, तो बटे में हो जाएगा, भाईया यही लाना था हमें, बोलो बजरंगबली कीजए, लो होईगा, यही लाना था ना, जिन्दगी में उतना ही जुकना जितना जरूरी हो, आजकल का जो दौर चल रहा है न, अगर आप किसी के लिए, ज्यादा जुक जाओगे न, तो लोग तुम्हें कुचल के आगे बढ़ जाएंगे, समझ रहे हो कि नहीं, यह ज्यान की बात बहुत जरूरी है, बीच- हो, कहीं भी हो, कैसी भी कंडिशन हो, अपना एक सम्मान बना के रखना, समझ रहे हो कि नहीं, क्योंकि आप लोग मेरी बात समझते हो, इसलिए बताता हूँ, चलो, आगे बढ़ें, सुनाना मेरी आदत है, आगला सामने माला कोई भी हो, कितना बड़ा भी हो, मैं सुनना कम सुनाना ज़्यादा चाहता हूँ, यही मेरी बड़ी बुरी आदत है, सुधार राओं दे दे दे, तो होगे आगे बढ़ें, चलो भाई, इनका यूज करना सीखें, अब तक तो मैं इनको जनम दे रहा था, इनको पैदा कर रहा था, कैसे आते हैं, मैं चाहता तो इसको रेटी की क्वेसन का, जो इस्टेंडर फाम है वही यह, नाजिया क्लास रोज चलती है, दस बजे राज से चलती है, हाँ, यह चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले ना, क्योंकि इस पर हम आपकी एक स्पेसल बैच ले करके आ रहे हैं, जो तुम्हें कहीं नहीं मिलेगी बच स्क्राइब कर ले ना, इसका स्क्रीन साट अभी ले के रख लो तुरंद, जल्दी करो, कर लोगे तो अच्छी बात ना करोगे तो आप जानो, आगले सवाल की तरफ आगे बढ़ें, चलो, इसको सूत्र से कैसे हल करते हैं, देखिए जब होम और किये रहन तो वास्तों मज आता पढ़ाने में confidence होता है, कभी-कभी भागते भागते आते हैं, कहीं गए रहते हैं, मुझ पोच के आगए, हलो दोस्तों, स्वागत है, आप सभी का, आप लोग गरी आते वाए, ससरा कुछ मतलब का पढ़ाता नहीं, बकर-बकर कर रहा है, आथ देखो, content बना है न, चल से तूलना करने पर, देखो, जब slide बनी रहती है, जल्दी हो जाता है, कुश्चन हो गरा, सोचना पढ़ता है, वक्त ज्यादा लगता है, तूलना करने पर, तो कैसे होगा, भाई साहब, देखो, तूलना करना, मैं एक सिखाऊंगा, दिल से, बाकि तुम ना सीखोगे, तो जाओ अपने घर, परभाकर सर जी, बताइए, क्या कह रहे हैं, बोलने के लिए, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, आप जो भी बोलना रहे, बताना रहे, अगर, मैं समझा नहीं क्या बोला आपने, आपका पुराना कमेंट दिख नहीं रहा है, सौरी, इसके लिए, फिलहाल के लिए, आप मैसेज कर दीजिएगा, बाद में अगली क्लास में बोल देंगे, जो भी होगा, चलिए, आईए कंपेर करें, तो भाई साहब, हमें क्या करना है, इनके इससे कंपेर करेंगे, समझ रहे हो, देखो आई से, जैसे दो इंसान में कंपेर करना है, दो लड़का है, दो लड़की है, तो एक एक चीज में कंपेर करते हैं, देखो लड़का का लड़की से तो कंपेर हो भी नहीं सकता है, कुछ समझ रहे हो कि नहीं, क्योंकि सारे चीज एक दूसरे में उपलब्द नहीं होगे, लेकिन अगर दो लड़के-लड़के कि आपस में compare करना है, तो देख सकते हो, कि उसके बाल कितने बड़े-बड़े हैं, अब तुम लड़का की तुलना लड़की से क तुलना करोगे, जिसे देखो इन में दोनों में क्या है, इसकी इससे compare होगी, 7x की इससे bx से होगी, और इस 5 की c से होगी, कुछ समझ रहे हो कि नहीं, अब तुलना कैसे करेंगे, मान कैसे निकालेंगे, समझो यहाँ पर, आओ देखो कैसे, समझो, तो भाई साब तुलना करने का मतलब बराबरी करना, बराबर करके दिखाना, है न, जैसे कहा है कि Android की तुलना, iPhone से करके दिखाओ, होता है, कि उसमें क्या feature है, उसमें क्या नहीं है, वो सब फिलाल किनारे करो, मतलब की बात देखो, जैसे 6x का square, बराबर ax का square, तो यहाँ से तुलना करेंगे, तो हम निकालेंगे, क्या जानते हो, हमें सिर्फ ये वाला कमान निकालना है, ए कमान निकालना है, तो यक्स यक्स आप cancel कर सकते हो, तो 6 बराबर A, तो क्या करोगे, A बराबर कितना है, 6 आया, कोई दिक्कत, नहीं न, चलो B वाला का करो, भाई रोहिच जी प्रभाकर यादो नाम से जो कमेंटारा हिंदी में उन्हें ब्लाग नहीं करिएगा मिस्टर रोहिच टेकनिकल टीम आले सुन रहे हो न वो गुरु जी है हमारे ठीक है चले अब 7X की क्या करोगे माइनस 7X की तुलना इस BX से करोगे BX ठीक है यहाँ क्या होगा X से X डिवाइड हो जायागा माइनस 7 इकोल B बोलो सभी को समझ में आया A और B का मान आया देखो सब में नहीं बताऊंगा मैं इतना हो जाई करके मैं सीधा फीधा लिखूंगा अगले कोश्चन में C की कंपेर 5 से करना है चिन्न के 7 चिन्न के 7 तो सीधा फीधा माइनस 5 से बस चलो फिर चल भईया तो लिखो फिर क्या क्या आया है मान A बराबर 6 B माइनस 7 C बराबर माइनस 5 लेखो का का आता है यक्स बराबर माइनस भी अब है छोटा लिखो यार ठीक है मान रख लोगे सभी कर लोगे चलो देखो मान रखते आओ तो यक्स इक्वल माइनस B देखो B का मान है भाई साहब 7 वो भी माइनस में है और यह यहाँ भी माइनस है तो हम डारेक्ट इनको प्लस में लिख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं किसी को नहीं तो का दिक्कत होए लोगे को ऐसे लिख दे रहा हूं लो ठीक है अब बीच में प्लस माइनस है तो लगा दिया अंडर रूट B स्क्वाइर यानि B का मान माइनस साथ है तो माइनस साथ का स्क्वाइर माइनस 4 इंटू A C A का मान क्या है 6 है C का मान माइनस 5 है तो इनको छोटा साइसे लिख लो माइनस में है इसलिए थोड़ा सम्मान के साथ चलो 2 A A का मान माइनस नहीं प्लस में था 6 बस इतना है ना इसको हल करना अगले पेज़ बे कुछ कहे ना किसी को कर लोगे ना आप चलो हल कर लो भईये साब देखो B स्कॉाइर माइनस 4 A C का मान अगर 0 है या 0 से बड़ा है या पूर वर्ग है इसके बिबित कर क्या होंगे मूल क्या होंगे वो किसकी कंडिसन आगे दिखाऊंगा तो मैं इससे छोटा कर सकता हूना और छोटा कर सकता हूँ मैं जिससे आपको मैं दिखा सकूँ पूरा एक बार में चलो धिक तो रहा है न तो x equal यह माइनस 7 जो है यह प्लस हो जायेगा फिर यह प्लस माइनस 7 सता 79 इनको मैं हल कर दे रहा हूं डारेक्ट जिससे जल्दी हो जाए ठीक है यहां देखो क्या है यह है ना इसको मैं हल कर देना डारेक्ट देखो यह उननचास हो जायागा भाईया माइनस 4 छंग 24 24 पंचे 120 होता है का है 25 पंचे 125 होता है तो 24 पंचे पंच कम हो जायागा 120 इसमें से 49 घटाओ कितना आएगा बताओ अगर हम 50 घटा आते तो 70 आता ना 69 आएगा क्या नहीं घटाओ कितना आएगा बताओ यह 51 बीस 71 आएगा ना 71 आएगा जोड़ के देखो 71 आएगा तो यह आएगा अंडर उट 71 और नीचे का आएगा 12 ठीक है अब इसमें दो इस्तिती है एक प्लस एक माइनस चुक्त कि दो मूल आएंगे तो एक बार चिन को पलस में लेंगे एक बार माइनस में दो अंशर हो जाएगा बस कहीं कुछ गड़बर तो नहीं हुआ ना गुड़ा भाग में भाईया ध्यान से देखना कहीं कुछ गड़बर होई तो बता देना कहीं कुछ गड़बर आया तो नहीं ना सब सही जा रहा है ना एक दम ए भाई रुको रुको एक मिनट रुको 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 गड़ाय रहा है भाई गड़ाय रहा है रुको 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 देखो तुम लोग का देख रहे हो यह देखो फिर से यही तो गड़ाय रहा है तो मैं तुमको देखने को बोल रहा था देखो ये माइनस में 5 है ये माइनस में है कौन बताया अभी तक दोनों माइनस माइनस है ना जब इनका गुड़ा करो कि भाई साब ये प्लस में हो जायागा पबुगा तो ये प्लस में हो जायागा 1200 ओ तरीकी इतना बड़ा लोच्चा कितना हो जायागा 179 बहुत आसान हुज जाएगा तब तो आउर 179 इसका वर्गमूल करोगे तो प्लस माइनस 13 आएगा 13 आएगा देखो यही करोगे गड़बड़ाई जाएगा सिस्टम फिर जान लो बताया ना कल्कुलेशन में गड़बड़ हो जाता है डारेक्ट इसको 13 लिखो बस यही देख रहे हो तुम लोग मतलब तू जो कहे बस वही सही है तेरे बिन तो कुछ भी नहीं है दिमाग उमाग लई के बैठा करो भी या कहीं कहीं हम भी भूल जाते हैं जैसे अभी हुआ ऐसा नहीं गलत कर देते हैं लेकिन बाद में थोड़ा सा फिर लोट के आते हैं लगता है गड़ बढ़ हो रहा है तो प्लस चिन लेने पर यक्स बराबर फाट प्लस थर्टीन बटा बारा तो भाईया हो यह तेरा साथ बीस बीस बटा बारा चार से कट सकता है चार पंचे बीस चार तेरी बारा पाँच बटा तीन आएगा पहला मूल देखो यह भी सही है यहां कहीं गड़ बड़ तो नहीं न का कुल गलत है हो जाएगा का ठीक है एक मूल आगया पाँच बटे तीन इसमें कोई दिक्कत नहीं लेने पर माइनस वाला मान लेने पर चलो दिख रहा है माइनस चिन लेने पर ओके चल भाई याक्स इक्वाल सेबन और माइनस थर्टीन बटा बारा तो भाईया ही होई जाएंगे माइनस छे बटा बारा याक्स इक्वाल होई जाएंगे माइनस एक बटा दू इसके दो मूल आ गए एक माइनस एक बटा दो एक आ गया पांच बटा तीन रागिनी कह रही है रिकॉर्ड है क्या रिकॉर्ड की स्वेलिंग तो आपकी गलत है समझ में आया देखिए यही है कुछ धंका पढ़ाओ तो लोग भाग जाते है अब ही हम प्रेमी प्रेम का की रसवरी कहानी सुनाते तो अब ही 300 लोग सुनते और अब ही कुछ धंका पढ़ाने लगे तो भाग जाते है वही है ना जैसे रोगी के मन भाव है वही से बैद बताव है तो ठीक है नहीं बैद कभी नुकसान है रोगी तो ही है लिख लो जल्दी से अगले सवाल पर चलते हैं देखिए सेम है थोड़ा सा इसमें अंतर है इसमें माइनस पांच था इसमें तीन है बस अगले पर चलें चल भाई आगला सवाल देखिए बहुत ही ठोस चीज है आज और जो डीलेड में पचीस में पचीस चाहते हैं वो इसको जरूर सीखेंगे नहीं तो जो सोना बाबू की चक्कर में इतना टाइम बेस्ट करते हो ना सोचते हो पेपर के टाइम में कर लेंगे कुछ होगा नहीं पेपर के टाइम पे फिर वही कहो के पास होने का जुगार लग जाता तो अच्छा रहता नहीं डीलेड नाम मात्र का होगा भी आओ नहीं फिर तो पचीस में पचीस अभी मोका है लिखो सामान ने समी करन AX square BX plus F equal 0 से तुलना करने पर तुलना जब इनकी करोगे चच्चा लोग भाईया लोग तो A कमान 6 आएगा B कमान 7 आएगा F कमान माइनस 5 आएगा 5 तो भी आया था सारे वही माने सिर्फ C कमान बदल रहा है बस तो फार्मूला लगाओ X बराबर माइनस B प्लस माइनस अंडर रूट B square माइनस 4 A P upon 2 A ठीक है माइनस B B कमान क्या है साथ है तो माइनस थोड़ा बड़ा में लिखो अंडर रूट B square B कमान क्या है माइनस साथ है तो माइनस साथ काई square माइनस 4 इंटू A A कमान 6 और C कमान क्या है 3 माइनस 3 अपान 2 A A कमान कितना 6 कोई दिक्कत ना किसी को लिख लो फट से चलो अब ये आगे बड़ेगा ये साथ जो है माइनस माइनस प्लस हो जायागा ये प्लस माइनस देखो भाई ये 4 तियां ही 12 और 12 चंग 72 ये बहतर प्लस में होगा 49 भी प्लस में होगा तो 72 में अगर 49 जोड़ोगे 9,2,11,8,7,4,11,1,12 बहुत अच्छा बन रहा 121 क्या बन रहा बाबू 121 तो 121 का जब तुम वर्गमूल करोगे लेकिन एक लाइन लिख देता हूं नीचे 12 ठीक है कोई दिक्कत नहीं इतने में चलो इधर है आजाओ अब ये 7 प्लस माइनस इसका वर्गमूल 11 तो यहां हो जाएगा 7 11 और ये 12 ऐसे हो जाएगा का हाँ पूरा एक एक नीचे रहता है लेकिन थोड़ा कम अच्छा लग रहा है ना पूरा लिखना चाहिए दिख रहा है ये याक्स बराबर इतना होगा तो याक्स बराबर लिखो प्लस चिन लेने पर करना तो पड़ेगा ना थोड़ा छोटा कर लो जिनको पूरे नंबर लेने हैं धंके पास होना है वो देखें और जिनको से मजे लेने हैं हो जाएं लिखो धान चिन लेने पर तो याक्स इक्वल सेबन प्लस इलेबन अपान ट्वैल तो कितना हो जाएका ग्यारा साथ अठारा अठारा बटा बारा छे से काटोगे छे तरीक अठारा छे दूना बारा एक मूला आ गया तीन बटा दो माइनस चिन लेने पर साथ चार कितना आएगा चार माइनस का चार बटा बारा माइनस एक बटा तीन तो दो मूला आ गया आपके कोई दिक्कत ना इतने में एक मूला आ गया माइनस एक बटा तीन एक मूला आ गया आपका तीन बटा दो ये हो गया आपका दूइगाज समिकरंट कांटेंट ज्यादा है आज क्लास आगे बढ़ेगी क्लास एक बार लाइक होती बाबु भाईया दो बार नहीं सभी साथी फटाफट सेशन को लाइक करें आगे बढ़ते हैं अभी समीकरण बनाना भी सिखाना है यह होती है धंग की ख्लास और हम करते हैं क्लास में धंग की बाथ नाट वन की बाथ चलो वह ऑग्या किसी को नीन तो नहीं आ रही थी यह होमवर खेलो इसा घर से कर लेना गजो कुछ लोग hm को नीन आती यह क्लास में पता है कौन है व znaczy कि अरे वही जो बिया के लिए पढ़ रहे हैं गरवाले नाम लिखवा दियें कि बेटेवा बैटेवा पढ़ता है डी अलेड करता है जिसे बियावा जल दी तहीं हो जाए नहीं कुछ आओ तो नहीं तो उनको तो नीज आ रही होगी क्योंकि उनको कोने मतलब नहीं ये पास होंगे फेल होंगे दूज साल में DL8 पूरा होगा एक आज साल में बिया होई जाएगा छोड़ देंगे का मतलब है लेकिन जो टीचर बनना चाहते हैं वास्तों में किसी और दूसरे पर डिपेंड नहीं होना चाहते वो ध्यान पूर्वक पढ़ें इसक्रीन साट ले लीजिए इसका जो दिखता है ये भी होम वर्क है होम वर्क है ये भी देखिए सबलता आतम विश्वास से मिलती है आतम विश्वास आतम सम्मान से मिलता है और आतम सम्मान आतम निर्भरता से आता है दूसरों पर निर्भर होने फिर नहीं सेल्फ डिपेंड बनिए और PBR स्टडी में भी हम मौका देते हैं आपको सेल्फ डिपेंड बनने का समझ रहे हो जो भी कंडिडेट पार्ट टाइम जोब करना चाहते हैं वो दिये गए नंबर पर जोईन जे ओबी जोब लिख करके मैसेज भेजेंगे जो नीचे चल रहा है तो वो हमारे साथ टेली कॉलिंग का वीडियो एडिटिंग थमनेल का या यहां आफिसली और भी कंडिडेड वर्क होते हैं कर सकते हैं परियाग राज उत्तर परदेश से जो लोग निवासी हैं वो ज़्यादा उनके लिए suitable होगा अभी दो तीन लोग की जरूरत है इसको देख ले इसको मैं पहले हल किया था साइद आपको बताने के लिए लेकिन खाने के बाद दिमाग कम काम करता है इसलिए खाया मत करो जल्दी से बहुत रहे रात में खाना खाना ठीक नहीं साम कोई खा लिया करो पढ़ने से दो गंटे पहले एक गंटे पहले कम से कम ये भी होमवर्क है ये भी होमवर्क है होम वर्क है ये भी, दो-तीन सवाल बताया हूं सारे होम वर्क है इसका सब PDF भेद दूँगा मैं टेली गराम पे ठीक है चलो, अब main point आता है इसका second part second part भई या चलो, ये भी बहुत important portion है दिये गए समिकरण के मूलों की स्थिती, मूलों के लक्षण आगे question आएगा paper में भी, कि ये जो समिकरण दिया है इसके मूलों की प्रकृति क्या होगी मूल वास्तविक होंगे, समान होंगे, आसमान होंगे, कालपनिक मूल होंगे या फिर पर्मिये होंगे, क्या होंगे समझो step by step अगर आप basic मैज सीखना चाहते हैं, तब भी आपके लिए बहुत अच्छा है high school के बच्चे हैं, तो उनके syllabus का है DL8 के second semester वाले हैं, उनके भी syllabus का है चलो, condition इनको note कर लो, बस समझाओंगा एक एक बिबिक्तिकर, जिसे इंगलिस में discriminate बोलते हैं, जो कि मुझे पढ़ने में आ रहा है discriminate, यहीं बोलते हैं न, इसे capital D से denote करते हैं और ये वाला portion यही इतना होता है, B square minus 4 F E क्योंकि अभी तक आपने जो देखा, सवाल का हल देखा, यहाँ पर अगर आप ध्यान दो थोड़ा सा तो साथी मेरे जो question के solution आते थे, किस तरीके के आएंगे, man plus minus क्या आएंगे वो सब इस पर depend करते थे कि नहीं यारे इसी का हल तो है, यह इतना निकलता था, इसी को तो है side मिले जाके यह 11 बनाया अगर यह 11 ना आता, अंडर root 7 आ जाता, तो क्या लगता था, तुम्हें आ जाता ऐसे हल नहीं होता फिर, फिर इसके मूल काल्पनिक हो जाते अब यह ऐसे क्या आ आ गए, वास्तविक आ गए न, तो उसी पर depend करता है सब लिकलो फटा फट छापो, थोड़ा थोड़ा समझा देता हूं देखो, यदि b square minus 4 ac, इसका मान 0 आएगा, तो दोनों मूल वास्तविक होंगे, तथा आपस में क्या होंगे, समान होंगे यानि, अगर इसका मान 0 रख दिया जाए, पूरे का, तो ये मूल वास्तविक होंगे, देखो कैसे, पहले इसको देख लो, फिर आगे बाद में देखना, देखो कैसे ये देखो, मैंने एक्जामपल बताया है, पहले इस्तिती, मैंने क्या किया, जब इसको 0 के बराबर कर दिया, और मैंने मान लिया है कि ए कमान 3, बी कमान 5, ये मैंने माना है खुद से, ठीक है, अब अगर इसको हम सून ने कर दी, अपने मैंने कर दिया, तो ये माइनस 5 प्लस 0, अब प्लस माइनस क्या हो जाएगा 6, अगर हम प्लस वाला फाइन लेंगे, तो माइनस 5 प्लस 0 आपान 6, माइनस 5 में 0 जोड़ें माइनस 0, माइनस 5 से घटाने जोड़ने पर कोई फरक नहीं पड़ेगा, तो माइनस 5 बटे 6 रहेगा, यानि फिर भी वही आया, यहां भी देखो वही आया था, यहां भी वही आया, क्या हुआ, कि जब विविक्तिकर D का मान ये 0 रख दिया गया, तो दोनों मूल बराबर आ रहे हैं आपस में, और वास्तविक हैं, वास्तविक मतलब कोई कालपनिक नहीं है, ठीक है, वास्तविक और समान है, कितने लोग को समझ में आए, एक बार येस बोल तो फट से, आया कुछ समझ में, येस, आचल पाल, राहुल, बात कर रहे हैं ना तुम लोग, चलो, दूसरी स्थिति देखो, जब इस विविक्तिकर का मान जीरो से क्या हो, छोटा हो, जीरो से छोटा हो मतलब, माइनस में हो, ठीक है, मन लिजिए कि इसका पूरा-पूरा मान क्या हो, माइनस का 9 हो, या माइनस का 7 हो, तो आएची इस्थिती में मूल वास्तविक प्रंतु आसामान होंगे क्या होंगे वास्तविक प्रंतु आसामान होंगे अब मैं सारी condition describe नहीं किया हूँ तना time नहीं था आप समझे लो आगे पढ़ाएंगे तो कर देंगे तीसरी इस्थिती देखिए third condition यह दि बिविक्तिकर B स्क्वाइर माइनस 4AC इक्वल 0 स्वारी इक्वल नहीं यह बट्टा बईया यह ग्रेटर देन 0 है यानि इसका मान क्या होगा सुनने से यार वो तो सुनने से बड़ा था यार एक मिनट रुक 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 दोनों में सेम चिनन है क्या यार यह 0 से बड़ा था यह 0 से बड़ा था इसका मान जो है प्लस में होगा कुछ भी होगा प्लस में होगा देखो यह चीद तो आप सभी जानते हो ना थोड़ा सा इसमें मतलब भूल गया जैसे अगर कहीं 8 लिखा है इधर को लगा है इसका मतलब 8 बड़ा है न जिधर दुई मू है समझ रहे हो जैसे अगर यहाँ पर 1000 है और यहाँ पर 900 है तो आफे लगेगा न जानते हो तो इसका मतलब 1000 बड़ा है 900 छोटा है कहेंगे 1000 is greater than 900 तो वैसे यहाँ यह condition जो है यह 0 से बड़ा है यानि यह कुछ भी हो सकता है positive होगा minus में नहीं होगा हाँ यहाँ condition में छोटा है यहाँ 0 बड़ा है क्योंकि 0 की तरफ को ऐसे है यह 0 की तरफ को है मतलब 0 बड़ा है तो यहाँ minus वाला condition होगा जो मैंने बताया था मानलो minus 7 है minus 12 है कुछ भी है 12 तो ऐसी हिस्तिती में मूल अधिकल्पित होगे यानि imaginary होगे काल्पनिक होगे ठीक है कोई doubt नहीं किसी को नो तकलीफ चलो अगला चौथा condition यह दि B square minus 4 AC बराबर पूड़ वर्ग संख्या है अब तो भी चांदी ही चांदी है तो क्या होगे फिर तब मूल जो होगे पर्मिय संख्या होगी जैसे देखो अभी एक सवाल में हल किया था उसमें ऐसे था देखो यह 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 यहाँ चांदी ही चांदी है यहाँ जो B square minus 4 AC है इसका मान एक पूड संख्या था देखो एक सो यह क्या एक सो यह कैस थी ना एक सो यह कैस थी ना वन टू उन क्या है यह पर्फेक्ट स्क्यार नंबर है आईसी कंडिशन में मूल क्या होंगे पर्मिय संख्या होंगी समझा जो बहुत दिल से समझ रहा उसी को समझ में आएगा जो बगता ही करने वाले लोग है उनके कोनों पले नहीं पड़ेगा तो यह कंडिशन हो गई अगला लास्ट कंडिशन है बब्मू भीया कि यदि इस विपिक्तिकर का मान एक अपूर्ड वर्ग हो यानि पूर्ड वर्ग ना हो यह तो बात पीछे भी साहर रिपीट हुई थी इससे समझ दित जैसे मान लो इसका मान ऐसे आ गया 111 तो ऐसी कंडिशन में यह पूर्ड वर्ग है नहीं इसका पूरा पूरा वर्ग मूल निकलेगा नहीं तो इसके जो मूल है वो आपर्मिय होंगे इरेफनल होंगे ठीक है जैसे मान लो इसका आंसर आ गया है माइनस साथ प्लस माइनस अंडर उट 111 बटन नो यह आंसर हो जाएगा तो क्या आपर्मिय है ना किसी के कोई तकलीफ पेट में कोई दर्द इस सवाल को ले करके बोलो नहीं न एक गंटे के अंदर आज बहुत कुछ सीख लोगे जनाब आज कंटेंट मिलेगा इसमें चलो आगे बड़े यह सब मैं भिस्तार थे समझा दूँगा जो भी पढ़ाया जा रहा है इसका सारा पीडियाफ पाने के लिए हमें टेली गराम पर जरूर जोइन करें टेली गराम पर PBR सटडी जोइन करना न भूलें अगर आप मेरी बात मानेंगे तो आपको पूरा फिरी का सारा पीडियाफ क्लास की इन्फॉर्मेशन आदिस सब यहां पर मिलता है तो लिंक अभी लाश्ट में दे देंगे रोहित सर जोईन कर लेना अगर पढ़ना है वाबू भाईया ठीक है यह तो समझाई दिया हूँ हाँ अब एक नया चीज एक नया चीज देखो फिर एक नया आदेखो चीज पर चीज मिल रही तुम्हें न नया पर नया मिल रहा है न तो यह घाज समी करन बनाना देखो आप तक बाप से बेटे की खोज हो रही थी अब बेटे से बाप की खोज होगी मैथ है यह साइन्स और मैथ मौसेरे भाई होते न समझ न देखो समझों यहां पर यहां एक एक क्वेशन दिया गया था 6X स्कॉार माइनस 7X माइनस 3 इसको हल किया तो इसके दो मूल आये थे 3 बटा 2 और माइनस 1 बटा 3 अब क्या होगा अब हमें यह चीज दिया जाएगा ए रुखना रहे तह कहा जा रहा जा उदर जाट चल तुम भी जा देखो अब हमें यह दिया जाएगा सिर्फ यह बस सिर्फ यह और हमें यह लाना होगा यह समीकरणवा लाना होगा समझो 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 टाइम बहुत कम है लेकिन समझो चलो आओ चलो इनको फट से लिखो इसमें दो मेन सूत्र है ये सूत्र लगाएंगे फटा फटा आएगा चलो दिखाते हैं एक नमूना देखो ये भी सूत्र है ये भी सूत्र है कलास एक बार दूए बार आओ देख लेना यूटूब पे वीडियो पड़ा रहेगा और आप आने वाली कलास हम यूटूब पे रहने भी नहीं देंगे बाद में ठीक है इफ लिए इमानदारी से रोज कलास में आओ शिर्फ लाइब रहेगी नो रिकॉर्डिंग चलो तो ये देख लो ये दोनों सुत्र हो गए आगे बढ़ें आईए इन से समीकरण बनाना सीखते हैं सबसे पहले हम मूलों का योग निकालेंगे देखो यहाँ पर मूल दिये गए हैं A कमान है ये B कमान है ठीक है बाया मूलों का योग फल यानि A प्लस B वैसे इसको अलफा प्लस बीटा कहते हैं लेकिन यहाँ पर डारेक्ट मैं आपको ऐसे दिखा दे रहा हूं तो पांच और प्लस ये माइनस का तीन तो पांच माइनस तीन बराबर कितना है का दुई ठीक है तो मूलों का गुड़न फल गुड़न फल क्या होगा पांच गुड़ा तीन माइनस में है बराबर माइनस पंदरा ठीक है अब सूत्र लगाओ ये वाला फार्मूला लगाओ अब यक सिस्क्वाईर माइनस मूलों का योग और प्लस क्या है मूलों का गुड़न फल है मूलों का गुड़न ठीक है बराबर जीरो यही है ना चलो भई रख दो यक सिस्क्वाईर माइनस मूलों का योग फल अभी अभी आया था हमारा दो और इंटू यक से तो यक स और प्लस मूलों का गुड़न फल आया था माइनस पंदरा बराबर का जीरो और यह प्लस माइनस माइनस हो जायागा बराबर जीरो यह आगया समिकरन इनको हल कर लोगे तो वही मूल आ जाएंगे जो तुम्हें उपर दिये जिनको नहीं समझ में आएक बार नो लिखे कमेंड कर दो फट से चलो आया हो भाई यह हूँ चलो फिर ओबर हो गया टाइम बार बार देखना क्लास को रिपीट कर लेना यह मूल दी है इनसे समिकरन निकालना इनसे समिकरन बना लोगे ना बोलो एक बार देखिए वास्तों में पढ़ने वाले यही हैं जो आप जुड़े हैं बाकी जो आते हैं समझा लेने भी आते हैं वो टिक नहीं पाते हैं वास्तों में पढ़ाई होती है तो टिक नहीं पाते हैं जैसे कहते नहीं हैं रोते हैं मुझे कोई सच्चा प्यार नहीं करता है सच्चा प्यार हर किसी को हजम नहीं होता है समझ रहे हो आचार प्रसांद को देखा करिए कभी-कभी जो लोग कमेंट में अपनी दुख दर्द करते हैं मैं देखता हूं वाटसब पर भी कभी-कभी भेज देते हैं इनको लगता है कि मैं लब गुरू भी हूँ ऐसी बात नहीं है उनको देखा करिए सद्गुरु हिंदी यह चैनल देखा करिए वह बताते हैं वहाँ पर क्या पता है कि यह प्यार कोई थोड़ी छोटी चीज थोड़े है कि तुम सौच नहीं धंग से कर पाते हो अभी पैदा हुए और प्यार करने लगे है ना कच्छा पांच का बच्चा भी प्यार करने लगा तो तो क्या शीखो पहले अभी शीखो तभी हजम होगा वह ना धंका हजम नहीं होता है चले फिर तो मिलेंगे फिर अगली क्लास में हां इसका सभी होमवर्क कर लेना इसको मैं पीडिया भेज दूगा अभी टेली ग्राम पर तेली ग्राम पर मैं भेज दूँगा पीडिया जो पढ़ाया गया सब उसमें कोश्चन भी रहेगा सब भेज दूँगा आज के लिए इतना ही बहुत बहुत थांक्यू आप सभी को